दोस्तो खरीबना चाहते एक फैमिली कार नहीं है एंटीका का बजट तो आ रही है पावरफुल टर्पो इंजन वाली रेनो टाइबर तो चलिए जानते हैं दोस्तो अभी तक आपने हमारे न्यूज एंड हिंदी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो यह लालब बटन दवा के चैनल को कर लीजिए जल्दी से सस्क्राइब और साथ में दोस्तो जिनोंने सस्क्राइब कर रका है और बैल आइकन को नहीं दवा रखा तो साइड में ब कि पिछले साल सब 4 मीटर केटेगरी की MPV रेनो टाइबर को लॉंच किया था 7 मीटर वाली इस कार की शुरुवाती कीमत दोस्तों मात्र 5 लाग रुपे रखी गई थी भारती बजार में इस कार का मुकावला मारूती सुज़गी एंटीगा से होता है अब रेनो कमपनी इस कार का नया मॉडल लाने की तियारी में लग गई है नया वेरियंट दोस्तों केवल पहले से ज़्यादा पावरफुल होगा बलकि किफायती भी होगा और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँ है जहार रेनो अपनी टाइबर को नए इंजन के साथ लाँच करने की तियारी में है वही जल्दी इस कार के टर्बो इंजन को भी लाँच करने की तियारी हो रही है कमपनी के मताबिक कमपनी टाइबर का टर्बो एडिशन लाँच करने वाली है माना जा रहा है कि कमपनी टाइबर में आपको 1.0 लीटर का 3 स्लेंडर वाला टर्बो चार्ज पैटरूल इंजन दे सकती है ये इंजन निसान की कार माइकरा में दिया जाएगा और दोस्तों मैं आप सभी को एक और खुश कबनी देना चाहता हूँ कि इसके अलावा रैनो टाइबर का AMT मोडल भी बारतिय बजार में जल्द लाँच होने वाला है कमपनी, Automatic Transmission और टर्बो फीचर को इस साल यानी 2020 में मार्च में इस दोरो कारों को लाँच कर देगी रैनोल्स टाइबर की शुरुवाती की मत दोस्तों 4.90 लैक रुपीज से होने वाली है इंजन और पावर की बात की जाए तो दोस्तों नई टाइबर MPV में आपको 1.0 लीटर का पैटरल इंजन देखने को मिलने वाला है जो कि आपको 71 BSP की पावर परतान करेगा तो दोस्तों ये तो बड़ी शानदार बात होगी है कि टाइबर के दो नई वीरियंट भारती बजार में मार्च में लाँच होने वाले है पहला है दोस्तों इसका टर्बो पैटरल इंजन और दूसरा है इसका AMT वीरियंट अब दोस्तों देखना है कि दोनों कारे नए परफॉर्मेंस के साथ उतरती है बारत में और क्या कौन सी कारों को टकर दे पाती है अपनी राय दोस्तों में कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा कि ये कार आप सभी को कैसी लगी और वीडियो को भी न लाइक करें बिल्कुल मच जाएगा मिलेगे दोस्तों में आपसे नेक्स वीडियो में दन्यवाद